जितने भी लोग इस मूवी के कैरेक्टर को सिग्मा मेल समझते थे, शायद मूवी के आखिर में उनका दिल टूटने वाला है। तो कहानी स्टार्ट होती है और हम पैट्रिक को देखते हैं, जो अपने कुछ कलीग के साथ एक महँगे रेस्टोरेंट में बैठा होता है। दरअसल ये सभी लोग एक बैंक में काम करते हैं और सिर्फ़ दिखाने के लिए एक दूसरे के दोस्त होते हैं, वरना अंदर से तो कोई भी एक दूसरे को पसंद तक नहीं करता है। सभी एक दूसरे के साथ कॉम्पिटिशन में लगे रहते हैं और हर कोई अपने आप को दूसरे से बेहतर दिखाना चाहता है। यही काम वो आज भी कर रहे होते हैं और हम देखते हैं कि पैट्रिक भी इस रेस में जरा सा भी पीछे नहीं है। यहाँ पर भी वो अपने महँगे महँगे कपड़े और महँगे महँगे शौकों की बातें कर रहा होता है। यहाँ पर सभी लोग एक दूसरे को काउंटर करते हुए बस खुद को अमीर दिखाने की कोशिश कर रहे होते हैं। तभी इनमें से एक आदमी जिसका नाम पॉल होता है, वो अपना लग्जरी बिज़नेस कार्ड निकालकर सभी को दिखाता है, जिसे देखकर सभी लोग हैरान हो जाते हैं। क्योंकि इतना महँगा बिज़नेस कार्ड और किसी के पास नहीं होता है। पैट्रिक को ये देखकर बहुत गुस्सा आता है, पर वो कुछ कर नहीं सकता था। यहाँ से निकलकर जब वो घर जा रहा होता है, तभी उसकी नज़र एक भिखारी पर पड़ती है। पैट्रिक उसके पास जाकर बैठ जाता है और उससे कहता है कि जब तुम्हारे हाथ पैर बिल्कुल ठीक है तो तुम क्यों मांग रहे हो? तुम्हें कुछ काम करना चाहिए और अपना पेट खुद भरना चाहिए। पर वो भिखारी उससे ही रिक्वेस्ट करने लग जाता है कि प्लीज़ आप मेरी हेल्प करो और मुझे खाने को दे दो। मैंने बहुत समय से कुछ नहीं खाया है और मुझे बहुत जोरों की भूख लगी है। पॉल उसका मुँह पकड़ता है और उसे कहता है कि तुम परेशान मत हो, आज के बाद तुम्हें कभी भूख नहीं लगेगी। और ये बोलकर वो अपने पास रखे हुए चाकू को निकालकर उस भिखारी के पेट में घुसा देता है और ये काम वो तब तक करता है जब तक वो भिखारी पूरी तरह से मर नहीं जाता। उस समय के बाद पैट्रिक की मुलाकात एक बार फिर से एक पार्टी में पॉल से होती है। पर अभी तक पैट्रिक इस बात से गुस्सा था कि पॉल का बिज़नेस कार्ड उसके कार्ड से ज़्यादा सुंदर कैसे हो सकता है। पर फिर भी वो बनावटी हँसी के साथ उसे अच्छे से ग्रीट करता है और पार्टी के बाद उसके साथ घर पर ड्रिंक करने के लिए बोलता है। पॉल भी इस बात के लिए मान जाता है, जिसके बाद हम उन दोनों को घर पर देखते हैं, जहाँ पर पैट्रिक ने एक बहुत ही महँगा एल्बम प्ले किया होता है और वो पॉल को उस एल्बम की खासियत बताने लग जाता है। पर तभी अचानक से पैट्रिक को पता नहीं क्या होता है, वो अंदर जाकर एक कुल्हाड़ी लाता है और पास में पड़े हुए रेनकोट को पहन लेता है। वो कुछ अजीब सा रिएक्ट करने लगा था और तभी अचानक से वो पॉल के पीछे खड़ा हो जाता है और पॉल को अपनी तरफ़ देखने को बोलता है। जैसे ही पॉल पीछे मुड़ता है, पैट्रिक उस पर कुल्हाड़ी से वार करके उसके दो टुकड़े कर देता है। इसके बाद वो पॉल की बॉडी को ठिकाने लगाता है और फिर उसके घर आकर उसका बहुत सारा सामान पैक कर देता है और उसके वॉइस रिकॉर्डर में पॉल की आवाज़ में ये कन्फेस करता है कि वो कुछ समय के लिए लंदन जा रहा है ताकि किसी को भी पॉल के गायब होने पर शक ना हो। लेकिन अगले ही दिन एक प्राइवेट डिटेक्टिव पैट्रिक के पास पहुँच जाता है। वो बताता है कि हमें शक है कि पॉल को किसी ने मार दिया है, क्योंकि उसके कन्फेशन से हमें पता चला है कि वो लंदन गया हुआ है। पर जब हमने क्रॉस चेक किया तो लंदन में वो है ही नहीं। इसलिए हम आपसे जानना चाहते हैं कि आखिरी बार पॉल की आपसे मुलाकात कब हुई थी।
ये सुनकर पैट्रिक थोड़ा सा घबरा जाता है, पर वो अपनी बातों से सिचुएशन को संभाल लेता है और मीटिंग का बहाना करके वहाँ से निकल जाता है। रात में पैट्रिक जब घर जा रहा होता है तो रास्ते में एक लड़की को पैसे देकर उसके साथ घर चलने के लिए बोलता है। घर पर वो लड़की देखती है कि ऑलरेडी एक और लड़की आई हुई है, तो वो दोनों साथ बैठकर पैट्रिक को खुश करने की तैयारी करने लगते हैं। पर तभी पैट्रिक उसी महँगे एल्बम को प्ले कर देता है और उन्हें भी उस एल्बम की खूबियां बताने लग जाता है, जिसके बाद पॉल कुछ टूल्स निकालता है और उन टूल्स की हेल्प से उन लड़कियों के सारे कपड़े निकालकर उन्हें टॉर्चर करने लग जाता है। जिसके कुछ देर के बाद हम उन लड़कियों को देखते हैं जिन्हें पॉल कुछ पैसे देकर घर से भगा देता है। अगले दिन पैट्रिक अपनी सेक्रेटरी को उसके घर पर डिनर के लिए इनवाइट करता है, पर इस बात के लिए सेक्रेटरी उसे मना कर देती है। लेकिन पैट्रिक के काफी कहने पर वो फाइनली ड्रिंक के लिए मान जाती है। जिसके बाद शाम को हम उस सेक्रेटरी को पैट्रिक के घर पर देखते हैं, जहाँ पर पैट्रिक एक बार फिर से उसी एल्बम को प्ले कर देता है और उसके पीछे खड़ा हो जाता है। हम देख पाते हैं वो उसे नील गन से शूट करने की कोशिश कर रहा होता है कि इतने में ही पैट्रिक को उसकी गर्लफ्रेंड का कॉल आ जाता है, जो उससे कहती है कि आज की रात वो पैट्रिक के साथ बिताना चाहती है। ये सुनकर सेक्रेटरी का दिल टूट जाता है, क्योंकि उसे ये लग रहा था कि शायद पैट्रिक की कोई गर्लफ्रेंड नहीं है, इसी वजह से उसने उसे डेट पर बुलाया है। इसलिए वो बेचारे दुखी होकर बिना कुछ बोले वहां से निकल जाती है। अगले दिन वो प्राइवेट डिटेक्टिव एक बार फिर से पैट्रिक को बुलाता है और उससे कहता है कि मुझे कुछ लोगों पर शक है और मुझे पूरा विश्वास है कि उनमें से ही किसी ने पॉल को मारा होगा, लेकिन मैं तुम पर बहुत बिलीव करता हूँ और तुम मेरे शक के दायरे से बिल्कुल बाहर हो। ये सुनकर पैट्रिक खुश हो जाता है, जिसके बाद आज वो दो लड़कियों को अपने घर नहीं बल्कि पॉल के घर लेकर आता है। रात में अचानक से उनमें से एक लड़की की आंख खुल जाती है और तभी वो देखती है कि पैट्रिक ने बहुत बुरी तरह से दूसरी वाली लड़की को मार दिया है। ये देखकर वो घबरा जाती है और बिना कपड़ों के ही इधर उधर भागने लग जाती है। वो अपार्टमेंट में बहुत सारे दरवाजे खटखटाती है पर कोई भी दरवाजा नहीं खोलता। इधर पैट्रिक नग्न अवस्था में ही एक चेनसॉ लेकर उसके पीछे पड़ जाता है, लेकिन उस लड़की को अब बाहर निकलने का रास्ता मिल गया था तो वो भागने लग जाती है। तभी पैट्रिक चेनसॉ को उसके ऊपर गिरा देता है, जिससे कटकर उसकी भी वहीं पर मौत हो जाती है। अगली रात पैट्रिक को जब कुछ पैसों की जरूरत होती है तो वो एटीएम में जाता है। तभी उसकी नजर साइड पर बैठी हुई एक बिल्ली पर पड़ती है, पर वो उसे इग्नोर करके एटीएम में अपना कार्ड डाल देता है। पर तभी अचानक से उस एटीएम मशीन में लिख कर आता है कि मुझे वो बिल्ली खिलाओ। ये देखकर पैट्रिक उस बिल्ली को उठा लेता है और उसे गन से शूट करने लगता है, पर इतने में ही पीछे से एक ओल्ड लेडी आ जाती है जो पैट्रिक को ये करने से रोकने लगती है। अब तक पैट्रिक को गुस्सा आ गया था तो वो उस बिल्ली को छोड़कर उस ओल्ड लेडी को ही जान से मार देता है, लेकिन इस वजह से पुलिस उसके पीछे पड़ जाती है और पैट्रिक अपनी जान बचाने के लिए इधर उधर भागने लग जाता है। पर लाख कोशिशों के बावजूद भी वो उनसे नहीं बच पाता और पुलिस उसे घेर लेती है।
लेकिन पैट्रिक अभी भी शांत नहीं हुआ था। वो अपनी गन से पुलिस वालों की कार ही उड़ा देता है। हालाँकि पैट्रिक भी इस बात को लेकर बहुत कंफ्यूज था कि वो अपनी गन से पुलिस की कार को कैसे ब्लास्ट कर सकता है। घबराया हुआ पैट्रिक अपने ऑफ़िस में पहुँचता है और सबसे पहले वॉचमैन को मार देता है, जिसके बाद क्लीनर को भी मारकर वो अपने कैबिन में पहुँच जाता है। पर अब तक पुलिस के चॉपर्स ने चारों तरफ़ से उसे घेर लिया था और पैट्रिक बहुत परेशान हो जाता है। तभी वो अपने एडवोकेट को कॉल करता है, पर दूसरी तरफ़ उसका एडवोकेट कॉल पिक नहीं करता, इसलिए उसे अपना वॉइस मैसेज छोड़ना पड़ता है, जिसमें वो एडवोकेट को सब कुछ बता देता है कि उसने ही पॉल को मारा है। इसके साथ साथ वो पचास से ज़्यादा लोगों को और मार चुका है। अगले दिन पैट्रिक पॉल के घर पर पहुँचता है और डिसाइड करता है कि वो सारे सबूत मिटाकर यहाँ से भाग जाएगा। पर जब वो आसपास देखता है तो उसे कोई भी सबूत नहीं दिखाई देता। इवन उसका घर भी व्हाइट वॉश हो रखा था। तभी उसकी नज़र अपने पीछे खड़ी एक लेडी पर पड़ती है, जो कि इस पूरे अपार्टमेंट की लैंडलॉर्ड होती है। वो पैट्रिक से कहती है कि तुमने जो कुछ भी किया, मुझे सब पता है, पर फ़िलहाल मैंने ये सब कुछ साफ़ कर दिया क्योंकि मैं तुम्हारे लिए अपने अपार्टमेंट को बदनाम नहीं कर सकती, इसलिए तुम यहाँ से चले जाओ और दोबारा कभी यहाँ मत आना। दूसरी तरफ़ पैट्रिक की सेक्रेटरी को पैट्रिक की डायरी मिल जाती है, जिसमें वो देखती है कि पैट्रिक ने अपने सारे मर्डर के डायग्राम्स बना रखे होते हैं, जो कि बहुत क्रीपी होते हैं। अगले दिन पैट्रिक एक बार फिर से अपने कलीग्स के पास एक महँगे रेस्टोरेंट में जाता है, जहाँ पर उसे उसका एडवोकेट दिखाई देता है। वो अपने एडवोकेट के पास जाकर उससे इन सब चीज़ों से निकलने के लिए हेल्प माँगता है, पर एडवोकेट उसकी किसी बात को समझ ही नहीं पा रहा था। तो पैट्रिक उसे याद दिलाता है कि अभी दो तीन दिन पहले ही तो उसने रात में उसे कॉल करके सारी बात बताई थी, पर एडवोकेट ये सुनकर और हैरान हो जाता है, क्योंकि उसे ऐसी किसी भी चीज़ के बारे में पता ही नहीं था। पैट्रिक उससे रिक्वेस्ट करता है कि उसने पॉल को जान से मार दिया, इसलिए प्लीज़ उसकी कोई हेल्प करे इस केस से बाहर निकलने में। पर यह सुनकर वो एडवोकेट हंसने लग जाता है, क्योंकि उसे ये लग रहा था कि शायद पैट्रिक कोई प्रैंक कर रहा है और कहता है कि मैंने तो कल ही पॉल के साथ डिनर किया है, तुम मेरे साथ प्रैंक मत करो। ये सुनकर पैट्रिक बिल्कुल शौक रह जाता है और उसे कुछ समझ नहीं आता कि आखिर चल क्या रहा है। अपार्टमेंट में जो लेडी उसे मिली थी, उसने पहले कभी उस लेडी को नहीं देखा था और यहाँ पर पैट्रिक को क्लिक होता है कि जब वो उस लेडी को जानता ही नहीं है तो उस लेडी को पैट्रिक के सारे मर्डर्स के बारे में कैसे पता चला और आखिर वो उसकी हेल्प क्यों कर रही है। इन सब चीजों से पैट्रिक बहुत परेशान हो जाता है और अपने घर पर वापस आ जाता है। और यहाँ पर हम समझ पाते हैं कि पैट्रिक एक तरह के मेंटल डिसऑर्डर से सफ़र कर रहा है, जिसमें वो एक ऐसे वर्ल्ड में स्टक हो गया है जो उसने ही बनाया है और उसके अंदर जो सारे इंसिडेंट हो रहे हैं वो भी पैट्रिक खुद से ही क्रिएट कर रहा है और उन्हीं के भंवर में फंसा हुआ है। एक्चुअली एक तरह से ये मूवी हमें कुछ कॉर्पोरेट एम्प्लॉयज़ की लाइफ के बारे में भी बताती है कि किस तरह से कुछ लोग आपस में सिर्फ़ रेस करने में ही लगे होते हैं। हालाँकि वो एक दूसरे को अपना दोस्त तो कहते हैं, पर पसंद कोई भी किसी को नहीं करता। हर कोई एक दूसरे को गिराकर रिच बनना चाहता है और हर कोई ये रिप्रेजेंट करना चाहता है कि वो कितना सुपीरियर है। खैर, ये थी हमारी आज की मूवी। मुझे तो बहुत ज़्यादा दुख हुआ, जिसे मैं अपना सिग्मा मेल समझता था, वो तो एक पेशेंट निकला।
खैर, आपको क्या लगता है कि इसे ही सिग्मा मेल कहते हैं? इसे कमेंट करके जरूर बताइएगा। हम अब चैनल पर बिल्कुल रेगुलर होने वाले हैं, इसलिए ऐसे ही और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए चैनल को ध्यान से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा। मुझसे बात वगैरह करना चाहते हैं या मुझे देखना चाहते हैं तो आप हमारे इंस्टाग्राम पर भी आ सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।